Morning friend, this is Ashwani Singh और आज एक और एग्जांपल देखते हैं अपना Time and work का। और ये क्वेश्चन है पाइप्स एंड सिस्टम्स वाला जो टॉपिक होता है उसका क्वेश्चन है, पर अंडर उसी हेडिंग के आता है Time and work और सिमिलर क्वेश्चन है। तो pipe A can fill a tank in 10 hours and pipe B can empty it in 15 hours. Find how many hours will it take to completely fill a half empty tank. Meaning ये हुआ कि एक पाइप है ए जो कि एक tank को 10 घंटे में भरता है और एक पाइप है बी जो कि उसे 15 घंटे में खाली करता है। अगर दोनों टैप हम चला दें, दोनों पाइप हम चला दें तो कितने घंटे लगेंगे आधे फुल tank को कंप्लीट फुल होने में? क्योंकि जो tank है वो कैसा है, ये क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, जो tank है वो आधा खाली है, ये तो भर चुका है, ये खाली है, तो इसे भरने के लिए कितने घंटे लगेंगे, कितने आवर्स लगेंगे, ठीक है। तो देख लेते हैं, जो Pipe A है वो एक घंटे में कितना काम करेगा, 1 आवर में, फिर 10 आवर में वो 100% भर देगा, इसका मतलब 1 आवर में वो 10% भर देगा tank को। बी जो पाइप है वो क्या करेगा, 15 घंटे में पूरे फिल tank को खाली कर देगा, तो एक घंटे में कितना खाली कर देगा, एक घंटे में खाली कर देगा hundred upon fifteen, fifteen six ninety, बचा ten upon fifteen, that is equal to two upon three percent, इतना खाली कर देगा। तो अगर ये दोनों एक साथ काम करेंगे तो एक घंटे में कितना फिल कर देंगे, ten minus six whole two upon three, तो ये बच गया three whole one upon three प्रतिशत या परसेंटेज इन 1 आवर, एक घंटे में। तो एक घंटे में tank कितना भरेगा, three three nine, ten upon three percent, right. इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ये टेन अपॉन थ्री परसेंट कितना हुआ, that means ten upon three percent एक घंटे में भरेगा इन 1 आवर। 3 को इधर ले जाते हैं तो हम कह देंगे कि जो 10% है ये भरेगा 3 घंटे में, 3 आवर्स में। हमें भरना कितना है, हमें सिर्फ 50% भरना है, ये आधा है ना, तो 50% भरना है। तो जो 50% है, 50% कितने घंटे में फिल हो जाएगा, ten into five is equal to fifty, so three into five is equal to fifteen, fifteen hours is the answer. Thank you.